बात करते हैं दाती महाराज की, तो शिष्या से दुष्कर्म मामले में आरोपी शनिधाम के संस्थापक दाती महाराज की मुश्किलें बढ़ सकती हैं, उनकी गिरफ्तारी भी संभव है। वे सोमवार को दिल्ली क्राइम ब्रांच में पूछताछ के लिए पेश हो सकते हैं। आज उनकी पेशी हो सकती है। दाती ने भी इसके लिए सोमवार तक का वक्त मांगा था, यानी कि आज तक का वक्त मांगा था। हालाँकि इस पर संशय है कि वे पेश होंगे या नहीं। क्राइम ब्रांच को दिल्ली और आलावास आश्रम में मिले सबूतों और पूछताछ के लिए बुलाने के बावजूद पेश नहीं होने से दाती की गिरफ्तारी की आशंका बढ़ गई है। और आपको बता दें कि शनिवार को क्राइम ब्रांच के पाली के आलावास आश्रम में पहुँचने की भनक लगते ही दाती गुरुकुल की निदेशिका श्रद्धा उर्फ नीतू और अन्य आरोपी फरार हो गए थे। उनका रविवार को भी सुराग नहीं लगा। क्राइम ब्रांच के साथ आई पीड़िता ने पूरे आत्मविश्वास के साथ दुष्कर्म के मौका स्थलों की तस्दीक की थी और मामले में आरोपी दाती के भाई अर्जुन, अशोक और अनिल भी फरार बताए जा रहे हैं। वहीं पुलिस अधिकारियों का मानना है कि अगर दाती सोमवार को यानी कि आज पेश नहीं होते हैं तो उन्हें गिरफ्तार करना होगा। आपको बता दें कि दिल्ली के फतेहपुर बेरी थाने में 25 साल की युवती ने दाती समेत चार लोगों पर दुष्कर्म, कुकर्म जैसी गंभीर मामले दर्ज करवाए हैं। तो आलावास आश्रम पहुँची थी दिल्ली से क्राइम ब्रांच की एक टीम और चार घंटे तक वहाँ पर जाँच पड़ताल की गई थी। इधर राजस्थान के गृह मंत्री गुलाब चंद कटारिया ने दाती महाराज पर लगे आरोप पर अपनी प्रतिक्रिया देते हुए कहा कि कानून सभी के लिए समान है, कोई भी हो कानून तोड़ेगा तो कठोर कार्रवाई होगी। हालाँकि दाती महाराज के आश्रम से गायब होने पर कटारिया ने कहा कि कानून से अब तक कोई नहीं बच पाया है, पुलिस अपना काम कर रही है।
मैं कह रहा हूँ दाती महाराज हो, आसाराम जी हो, गुलाब चंद हो, चाहे कोई भी हो, अगर कानून की अवहेलना हुई होगी तो कानून अपना काम करेगा, नहीं हुई होगी तो निश्चिंत रहो। जैसे मुझे भी सोहराबुद्दीन का अभियुक्त तो बना दिया, लेकिन मुझे पता था कि मैं इसको लेना देना नहीं, मैं उसमें से क्लियर कट होकर बाहर आ गया। वैसे अगर वो भी क्लियर होंगे तो बिल्कुल आ जाएँगे और दोषी होंगे तो कानून उनके खिलाफ कार्रवाई करेगा। वो तो जिनका काम है पकड़ने का वो करेंगे। आज दिन तक कोई भागने वाला ज़िंदगी भर तक नहीं भाग सका, वो एक न एक दिन पकड़ में आता ही है।
और पाली से हमारे सहयोगी पन्ना लाल जुड़ गए हैं। पन्ना, अभी दाती महाराज कहाँ है, क्या कोई जानकारी मिल पाई है उनके आश्रम की तरफ से? क्या कोई जानकारी दी गई कि क्या आज वो दिल्ली में पेश होंगे पुलिस के सामने?
जी बिल्कुल सुषमा, बताना चाहूंगा जो है दिल्ली पुलिस के आश्रम में कार्रवाई के बाद से ही दाती महाराज लगातार गायब है वहां से और अभी तक उनकी कोई सूचना नहीं है। लेकिन हालांकि उन्होंने जब भी मीडिया से बात की उन्होंने यह कहा कि मैं भागूंगा नहीं और सोमवार को जो है दिल्ली पुलिस के सामने पेश होगा। तो आज बिल्कुल आज सोमवार है, अब देखना यह है कि दाती महाराज आज सोमवार को दिल्ली में पेश होते या नहीं।
पन्ना, ये आप कह रहे हैं कि दाती महाराज कह रहे हैं कि वो जांच के लिए तैयार हैं, पूछताछ के लिए तैयार हैं, भागेंगे नहीं, लेकिन उनके सहयोगी क्यों भाग रहे हैं? जब वहां पर आलावास आश्रम पहुँची थी पुलिस की टीम तो वहां पे निर्देशिका जो थी, निदेशिका थी वो गायब थी और जो बाकी अन्य आरोपी थे वो भी गायब थे, उनको लेकर क्या कुछ कहा गया?
जी बिल्कुल, अगर बात करें सभी सहयोगी की, दाती महाराज सहित जो है उनके सहयोगी भी जो है आज जो है यहाँ पे आश्रम में नहीं है और पाली से भी गायब है।
हम्म।
आश्रम में पहले तो थे, जो है श्रद्धा माँ यहाँ आलावास में थी, लेकिन जब भी दिल्ली टीम की कार्रवाई हुई तब से दाती महाराज और जो है श्रद्धा माँ भी जो है आलावास गायब है।
चलिए, बहुत बहुत शुक्रिया पन्ना, आगे आपसे अपडेट लेते रहेंगे। तो हमारे सहयोगी पन्ना लाल बता रहे थे कि ये कहा गया है दाती महाराज की तरफ से कि वो जांच से भागेंगे नहीं, यानी कि ये संकेत दिया गया है कि आज वो शायद पुलिस के सामने पेश होंगे और शायद कोई ऑप्शन भी नहीं बचता है। अगर दाती महाराज पेश नहीं होते हैं पुलिस के सामने तो पुलिस का कहना है कि उनको गिरफ्तार करना होगा, उनके लिए गिरफ्तारी वारंट जारी किया जाएगा।